तीदिंग एक complex process है जो किसी-किसी बच्चों में काफी सारी परसानियों के साथ आता है तीदिंग painful हो सकता है लेकिन usually यह बच्चों को बिमार नहीं करता है आपको डॉक्टर के पास तब जाना है जब आपके बेबी को diarrhea, vomiting और high grade fever के साथ-साथ उसके body पर rash दिखें क्योंकि यह तीदिंग के normal sign नहीं होते है इसके पहले के वीडियो में मैंने बात किया था कि तीदिंग process कब start होती है, कब तक चलती है, milk tooth और permanent tooth में क्या आंतर होता है और साथ मैं यह भी discuss किया था कि delayed dentition क्या होता है इन सारे topics को मैंने detail में discuss किया था उस वीडियो का link आपको eye button में मिल जाएगा उस वीडियो को आप जरूर देखें, so that आपको टीदिंग के बारे में फूरा knowledge मिल सके आज के वीडियो में मैं बात करूँगा, दात निकलते समय बच्चे को क्या sign और symptom मिलते है यानि बच्चों को किन-किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है तीदिंग के टाइम पर parents के बीच क्या myths यानि अंद विश्वास होते हैं तीदिंग के टाइम पर आपको क्या home remedies यानि घरेलू उपचार करना चाहिए और क्या home remedies avoid करना चाहिए अगर आपके बच्चे को home remedies से अराम नहीं मिल ला है तो आपको क्या medical management करना चाहिए इसके बारे में भी मैं बात करूँगा और वीडियो के last section में मैं बात करूँगा बच्चे के दात निकलने के बाद उस दात की कैसे care करनी है हलो दोस्तों मैं हूँ आपका pediatrician first of all I will talk about what is normal sign and symptom of teething teething के time पर अलग-अलग बच्चों में अलग-अलग symptom देखे जा सकते हैं जैसे कि बच्चे का गम स्वेल कर गया हो बच्चा काफे ज़्यदा इरिटेट हो और बहुँ ज़्यदा क्राई कर रहा हो कोई भी समान को मुह में ले जा रहा हो बच्चे के मुह से बहुँ ज़्यदा सलाईवा आ रही हो जिसकी बज़स से बच्चे के फेस पर रैसिस बन रहे हो अगला symptom यह भी देखा जा सकता है कि बच्चे का temperature थोड़ा सा बढ़ा मिल सकता है लेकिन यह temperature जनरली 100 से नीचे ही रहता है अब बात करते हैं तीदिंग के टाइम पर परेंट्स के बीच क्या मित्स यानि अंद विश्वास होते हैं फर्स्ट वन क्या तीदिंग बच्चों में फिवर कराता है तीदिंग कभी भी बच्चों में फिवर नहीं कराता है तीदिंग कोई बैक्टिरिया या बाइरस नहीं है जो बच्चे में फिवर करा दे हाँ यह हो सकता है कि तीदिंग के टाइम पर बच्चे का टेंपरेचर थोड़ा सा ज्यादा मिल सकता है लेकिन यह टेंपरेचर जनरली 100 से नीचे ही रहता है दुसरा मित है क्या तीदिंग के टाइम पर बच्चों में बोमीटिंग और डैरिया होती है तीदिंग कभी भी बच्चों में बोमीटिंग और डैरिया नहीं कराता है हाँ यह हो सकता है तीदिंग के टाइम पर बच्चे के गम यानि मसूरे में स्वेलिंग हो जाती है जिसकी बज़ा से वो हर एक चीज को अपने मुह के अंदर ले जाना चाता है यह चीज गंदी भी हो सकती है या गंदे खिलोने भी हो सकते है इसकी बज़ा से बच्चों में इंफ्यक्शन हो जाता है और इस इंफ्यक्शन की बज़ा से बच्चों में डैरिया और बोमीटिंग मिल सकती है तीदिंग के टाइम पर parents की सबसे बड़ी responsibility यह होनी चाहिए कि वो बचे के आज पास के चीजों को clean रखें वो बचे के खिलवनों को regular basis पर clean करते रहें so that बच्चा lose stool और fever से बस सके इस phase में तीदिंग के चलते परहसान नहीं होना है बलकि तीदिंग के चलते होने वाले complications से परिशान होना है क्योंकि मैंने starting में ही बताया है तीदिंग development का एक normal part है इसके रिए बिल्कुल परिशान नहीं होना है बलकि parents को तीदिंग के टाइम पर होने वाले infection से बचे को prevent करना है दोस्तो अब बात करते हैं तीदिंग के ताइम पर होने वाले समस्या से बचे को किस home remedies यानि घरेलू उपचार से help कर सकते हैं कौन सी home remedies यानि घरेलू उपचार यूज करते हैं इसको discuss करने के पर यह discuss करते हैं कि आपको क्या चीज घर पर नहीं करना चाहिए अपने बच्चे को soothing effect देने के लिए parents हर वो चीज ट्राई करने लगते हैं जो जाने और अंजाने में बच्चे के लिए खतरनाक हो सकता है तो आपको इन सब बातों का खास ख्याल लखना है मैं उन सारी बातों को बताने जा रहा हूँ जो आपको तीदिंग के टाइम पर बच्चे में avoid करनी है तो इन सारी चीजों को आपको भूल कर भी अपने बच्चे में try नहीं करनी है इसमें पहला है कोई भी ऐसी चीज जो liquid या पानी से भरी हुई हो बच्चे की मुँ में नहीं दिना है हो सकता या tear हो जाए और बच्चा इसे घूट ले यानि spill कर ले जिसकी बज़ास से बच्चे को choking और asphyxia हो सकता है कोई भी चीज जो प्लास्टिक की बनी हुई हो या उसके तूटने की असंखा हो उसको बच्चे को नहीं देना है बढ़ना यह चीज बच्चे को choking और asphyxia करा सकता है ठाड वन बच्चे को कूल चीज देनी है नकि freeze की हुई कोई solid पदार्थ या बच्चे के मुझ के लिए hard हो सकता है जिसकी बज़ासे बच्चे के गम में injury हो सकती है चौथी और सबसे important बात बच्चे को हमेशार silicone based rubber से बने तीदर देना चाहिए कुछ तीदर बहुत ही खतरनाक material के बने होते हैं जैसे लेट के या बच्चे के लिए बहुत ज़्यदा खतरनाक हो सकता है इसको बिल्कुल avoid करना है कुछ parents especially mother तीदिंग के टाइम पर अपने बच्चे को तीदिंग necklace पना देती है as a pediatrician मैं इसे बिल्कुल recommend नहीं करूंगा अब बात करते हैं बच्चे को तीदिंग के टाइम पर जो भी समस्या होती है उसका घर पर कैसे निवारन कर सकते हैं यानि क्या home remedies कर सकते हैं जब भी दांत निकलता है बच्चे के गम यानि मसूरे में swelling हो जाती है जिसकी बज़र से बच्चा बहुत ज़दा irritate रहता है और वह cry करता है ऐसे situation में आप अपने बच्चे को कैसे soothing effect दे सकते हैं क्या-क्या home remedies यानि घरेली उपचार कर सकते हैं बच्चे को कोई भी थंडी चीज जैसे की cold pacifier, cold with cloth और refrigerate किया हुआ cold toys दे सकते हैं या बच्चे को काफी soothing effect प्रोवाइड करती है अगर आपका बच्चा six month के उपर का है तो उसे थंडा पानी CP cup में दे सकते हैं तीदिंग के ताइम पर आपको अपने बच्चे का gum massage भी करना चाहिए gum massage करने का तरीका यह है कि आप अपने finger को clean कर लें और cool water में dip कर लें फिर fit करने से पहले बच्चे का gum massage कर सकते हैं ऐसा करने से बच्चे को काफी ज़दा अराम मिलता है अगर आप nursing mother है तो बच्चा निपिल bite भी नहीं करेगा निपिल में कोई injury नहीं होगी यह तरीका आपके लिए best रहेगा कई बार तीदिंग के time पर बच्चे के मुझ से excessive saliva आती है जो बच्चे के skin को काफी ज़दा irritate करता है जिसकी बज़ा से बच्चे के face पर rashes बन जाते हैं अगर आप बच्चे के chin के नीचे vips या cloth रख देंगे तिया saliva को सक कर लेगा जिसकी बज़ा से बच्चे के skin को irritation नहीं होगा और बच्चे के face पर rash नहीं बनेगा आप ऐसा भी कर सकते हैं गाजर और खीरा लेकर उसकी streak बना लें फिर उसे चिल्ड कर लें बच्चे को जब भी pain होगा बच्चा इसे अपने मुह में लेगा इसकी बज़ा से बच्चे को काफे ज़्यदा अराम मिलेगा मैंने जो भी home remedies यानि घरली उपचार बताया है इतना सब करने के बाद भी अगर बच्चा continuous cry कर रहा है फजी है और बहुत ज़्यदा इरिटेट है तो आपको medical management की तरफ जाना चाहिए आज मैं कुछ medicine बताने जा रहा हूँ जो तीदिंग के time पर आपके बच्चे में काफे ज़्यदा help करेगी medical management आपको हमेशा pediatrician से consult करने के बाद ही करना है पहली medicine है paracetamol drops इस medicine में anti-paratic के साथ energetic property होती है इसलिए या medicine fewer को कम करने के साथ तीदिंग के time पर बच्चे में होने वाले दर्द को भी कम करता है paracetamol की दोज हमेशा बच्चे के age और weight पे depend करती है इसलिए इसकी दोज को pediatrician से जरूर consult कर लें बच्चे के लिए कौन-कौन से medicine जरूरी है बच्चे का first aid box कैसे बनाना है या video में मेरे चैनल पर available है आप इससे देख सकते हैं इससे आपको काफी ज़्यादा help मिलेगी next medicine है आई-वी जैसिक प्लस इस medicine का action भी paracetamol drops जैसा होता है इस medicine को देने से पहले एक बात का 20 सिल्फ से ध्यान देना है कि इस medicine को हमेशा six month के उपर के बच्चे में ही यूज करना है अगर paracetamol से बच्चे का दर्फ कंट्रोल नहीं हो रहा है तो आप आई-वी जैसिक प्लस ट्राइ कर सकते हैं इसकी डोज भी हमेशा बच्चे के weight और age पे depend करती है इसलिए इसकी डोज को pediatrician से जरूर consult कर लें next medicine जो आप अपने बच्चे को teething के time पर दे सकते हैं ओ है colicate drops, gastrica drops या DFS drops excessive saliva sequition के बच्चे को down or discomfort हो जाता है जिसकी बच्चे का पेट फूल जाता है ऐसे situation में बच्चे को colicate drops से काफी ज़्यादा relief मिलता है इसकी डोज आप screen पर देख सकते हैं अब बात करते हैं teething के time पर आपको अपने बच्चे में क्या medicine avoid करनी चाहिए कई बार parents teething के time पर बच्चे को दर्द को कम करने के लिए उसके gum area में कोई medicine rub करते हैं या medicine generally powder, jail या liquid spray form में होती है ऐसा करने से बच्चे का gum पेन तो ठीक नहीं होता बलकि बच्चे को बहुत सारी दिकत स्टार्ट हो जाती है जब भी आप medicine को gum में rub करते हैं या medicine saliva के थुरू वासाउट हो जाती है और बच्चा इसे मूँ के अंदर ले लेता है जब या medicine गले के थुरू पास होती है तो या गले में inflammation और irritation कराती है जिसकी बच्चे का गला hard हो जाता है और उसे निगलने में दिकत होने लगती है इसलिए parents को बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है कुछ parents तो teething के time पर teething gel या liquid या liquid यूज करते हैं जिसमें बेंजो के नाम का chemical होता है या बच्चे के लिए काफे ज़्यदा हनिकारक होता है इसलिए parents को ऐसा बिल्कुल भी उज नहीं करना है So avoid such type of product दोस्तों अब बात करते हैं क्या आपको teething के time पर gripe water यूज करना चाहिए Teething के time पर gripe water का यूज बहुत ही common है क्या आपको मालूम है gripe water में sodium bicarbonate का नाम का chemical होता है जो one year से कम के बच्चे के लिए हनिकारक हो सकता है So इसे बिल्कुल भी यूज नहीं करना है कुछ परेंस teething के time पर homeopathic medicine यूज करते हैं Even homeopathic doctor इसे prescribe नहीं करते हैं क्योंकि यह alcohol based होता है जो one year से कम के बच्चे के लिए safe नहीं होता है लेकिन parents इसे use करते हैं मैं parents को aware करना चाहता हूं कि इसका बिल्कुल use नहीं करें कोई भी medicine use करने से पहले doctor से जरूर consult कर लें दोस्तो वीडियो के last section में बात करेंगे बच्चे के दांत निकलने के बाद उस तीत की कैसे care करनी है वैसे तो आप बच्चे के दांत निकलने से पहले से ही आपको oral hygiene maintain करना होता है जब तक बच्चे का दांत नहीं आया है तब तक आप बच्चे के गम यानि मसूरे को भीगा कपड़ा या गोज पीच से उसे clean कर सकते हैं इसे दिन में जरूर एक बार clean करें इसी तरह दांत निकलने के बाद सेमेवे में दिन में दो बार तीत की सफाई जरूर करें फीदिंग के बाद ऐसा करना अच्छा रहता है बच्चे के first birthday के बाद आप soft bristle वाले brush यूज कर सकते हैं पहले आप brush को पानी में भीगो लें फिर उस पर इसमाल म्यावन पे तूट पेस्ट लेकर बच्चे के तीत का gentle wash करें याद रखें तूट पेस्ट में full ride नहीं होना चाहिए एक साल के बाद आप बच्चे के dental का regular check-up कराने के लिए pediatric dentist के पास भी जा सकते हैं आज के लिए तीदिंग पर इतना ही मैं आसा करता हूँ कि यह वीडियो आपको काफी ज़्यदा help करेगी अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को like करें अगर चैनल अच्छा लगा हो तो ऐसे ही बच्चों से related content के लिए मेरे चैनल Child A to Z India को subscribe करें Thank you